हाई फ्रेंड्स वेलकम करती हूँ आप सभी का टेक्निकल गवर्मेंट जॉब और अवर इंडिया पर आज की ये वीडियो आप सब के लिए काफी ज्यादा इंपोर्टेंट है आज मैं आपके लिए बिल्कुल फ्रेश रिक्रूट्मेंट लेकर आई हूँ जो की अधार का ड डारेक्ट थो एक्जाम नहीं होगा कैफीर एडारेक्ट ये रिक्रूटमेंट लेक्रूट्मेंट अब भी डारेक्ट रिक्रूट्मेंट आय원 है किस तरह एक। तरह प्लाई करना है कि sistemas अब 2 थो कीक्अडेंट सबुन्स में इस सब्सक्राने किसीजां ल vic ठीक है? डारेक्ट रिकूट्मेंट है और All India ये जोब है, चाहे आपött pesanit हो, चाहे female candidates हो, दोनों ही यहाँ पर apply कर सकते है, दोनों ही eligible है, ठीक है? अलगले qualification के हसाब से, इसमें हमेशा vacancies आती है, हर qualification के हिसाब से, अभी भी इसमें vacancies जो है, और important dates क्या क्या यहां पर बता दीगी हैं तो friends आप देख सकते हैं हम अपनी official website पे आ चुके हैं बहुत अच्छा मुका यहां पे आपके पास आ चुके हैं और apply करना भी आज से start हो चुका है ठीक है तो बहुत अच्छा मुका यहां पे आपके पास आ चुका है बात करेंगे recruitment की अधारकार की तरफ से यह recruitment आई है यानि की unique identification authority of India की तरफ से और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करें हैं जल्दी से चैनल को subscribe कर लिजी अगर आप चाते हैं हर recruitment का notification आपको सबसे पहले पता चल जाए वो भी with official notification pdf तो जल्दी से चैनल को subscribe केजिए साथ में bell icon आप देख रहे हैं इसको जरूर प्रेस करना इससे आपको free में notification आते रहेंगे जब भी मैं कोई नहीं जानकर आपके लिए लेकर आउगी और इस recruitment के इलावा आज चार नई notification आगे हैं प्रेश है जिसमें 8th past 10th past 12th graduation diploma डिगरी की वेकैंसी आई है उन वेकैंसी को भी आप जाकर जरूर चेक कर लेना किसी ना किसी के लिए आप जरूर आप पे eligible होंगे तो उसका भी आपको मैंने link किस वीडियो के description में दे दिया है हमारी official site पर जाकर आप सारी वेकैंसी को चेक कर सकते हैं और आप screen पर भी website देख पा रहे हैं फिलहाल हम बात करें अधार कार की तरफ से आय होई direct recruitment के बारे में किस तरह apply करना है क्या क्या eligibility बताएगी है सबसे पहली बात देखे कौन को यहाँ पर apply कर सकते हैं यह मैंने आपको स्टार्टिंग में ही clear किया था कि all इंडिया से आप apply कर सकते हैं चाहे male candidates हो चाहे female candidates हो ठीक है important dates की बात करने कि apply करना स्टार्ट हो चुक है last date apply करने के लिए देखे इन्होंने mention नहीं कि आभी recruitment यह चल ही रही है बहुत सारी vacancies आई हैं ऐसा मोका हाथ से मत जाने देना अब मैं आपको details में बताऊंगी कौन कौन सी vacancies आई हैं और apply किस तरह से करते हैं salary मैंने आपको starting में ही बता दिया था कि starting आपकी 34,800 है प्लस जो 54,000 रुपीज इन्होंने grade पेस में बता रख है vacancies देखें जैसे कि मैं आपको बताया अलग-अलग आउट रही है officer की post है, senior officer की है, assistant officer, accountant, assistant account officer, private secretary की ये vacancies आउट कर दी गई है उसके बाद बात करेंगे apply किस तरह से करना है और qualification क्या-क्या बताएगी है so 10th pass, 12th pass, graduation, post graduation वाले यहाँ पर apply कर सकते हैं उसके बाद age limit के बात करेंगे आपकी age minimum जितनी मर्जी हो, 18, 19, 20, जितनी मर्जी हो आप apply कर सकते हैं 55 साल से ज्यादा आपकी age नहीं होनी चाहिए क्योंकि 55 साल से उपर इंदोने relaxation यहाँ पर mention नहीं किया हुआ नोटिफिकेशन में ठीक है यहाँ से आप लेटेस गवर्नमेंट जॉप से इसके इलावा आउट की गी है उन विकेंसिस को आप जहां पर चेक कर सकते हैं और यहाँ पर आप study material डाउनलोर कर सकते हैं उसके बाद application mode जो है इसका वो offline है यह notification है यहाँ पर क्लिक करके आपने पहले notification रीड करना है और उसी के साथ application form अटेच किया हुआ है उसको fill करके इनके mention address पर भेज़ देना है जो उन्होंने address notification में mention कर रखा है 10th to 12th graduation वाले apply कर सकते हैं अगर आप इनके eligibility criteria के अंडर आते हो ठीक है तो जल्दी apply करना like करना वीडियो को share करना subscribe जरू करना चैनल को मिलेंगे next वीडियो में नई information के साथ thank you thanks for watching